Hi dear students, good morning all of you. आज का अपना चैप्टर है Verbs। Verbs यानी क्रियाएं। Verbs यानी क्रियाएं, यानी वे शब्द जिनसे कार्य का करना होना पाया जाता है उन्हें Verbs कहते हैं। क्या बोलते हैं उन्हें? Verbs। क्या बोलते हैं भाई उनको? Verbs। तो इस चैप्टर में हम जो Verbs हैं उनके बारे में रीड करने जा रहे हैं कि Verbs कहते किसको हैं और ये जो Verbs हैं ये क्या वर्क करती हैं। तो सबसे फर्स्ट में हम इसके कुछ डेफिनेशंस हैं उन्हें नोट करेंगे। तो a verb tells us what the subject in a sentence. A verb tells us, a verb tells us what the subject in a sentence, what the subject in a sentence. यानी जो वर्ब है बताती है कि जो सेंटेंस क्या है। एक जो वर्ब है वो ये बताती है कि जो सेंटेंस है उसमें जो सब्जेक्ट है वो क्या है, यानी वाक्य में कर्ता क्या है, इसके बारे में हमें एक वर्ब बताती है। इज, और वो क्या है? इज। इसको मैंने कर दिया अंडरलाइन। इसको क्या कर दिया? अंडरलाइन। साथ में what it does, what it does, कार्य क्या है, क्या काम है, और what is possesses, और what is possesses, what is possesses. तो इसमें जो वर्ब है ये बताएगी भाई सब्जेक्ट क्या है, कार्य क्या है, उसका उद्देश्य क्या है। इन सबको हमें कौन बताती है? वर्ब बताती है, क्रियाएं बताती हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए, और इसमें आगे है Verbs express action, Verbs express, Verbs expresses action, action, Verbs express action, being and possession, being and possession, Being and possession, being and possession. Example note करेंगे, उसके बाद ही समझ में आएगा हमें ये कि ये सब क्या है। Alice is a girl, Alice is a girl, Alice is a girl, Alice एक लड़की है, तो being. Next, I eat an apple every day, I eat an apple every day. अब यहाँ ये जो ईट जो वर्ड है ये एक्शन को दिखा रहा है, कार्य को बता रहा है कि भाई मेरे द्वारा क्या कार्य किया जाता है, सेब को खाने का। किसको खाने का? सेब को खाने का। और नेक्स्ट है Era has a red dress, Era has a red dress. और यहाँ पे ये पोजीशन जो है उसको बता रहा है, किसको बता रहा है? पोजीशन को बता रहा है। किसको बता रहा है भाई? पोजीशन को। तो a verb tells us what the subject in a sentence is, what is does और what is possesses. Verbs express action, being and possessions. Alice is a girl. अब यहाँ पे एलिस के बारे में बताया जा रहा है कि वो क्या है, एक लड़की है, उसका होना बताया जा रहा है कि एलिस क्या है, एक लड़की है। I eat an apple every day, यहाँ पे कार्य को दर्शा रहे हैं, किसको दर्शा रहे हैं? कार्य को। Era has a red dress, यहाँ पे उसका जो पोजीशन है उसे बताया जा रहा है, उसे बताया जा रहा है। अब इसमें देखिए हम क्या करेंगे, समझ में तब आएगा हमें। अब जो कुछ Verbs हैं, पहले हमें Verbs का आना चाहिए कि Verbs क्या हैं, उनको हम अंडरलाइन करेंगे। उनको क्या करेंगे हम? अंडरलाइन। उनको क्या करना है हमें? अंडरलाइन करना है या सर्किल करना है, या फिर उनको अंडरलाइन करके बताना है कि जो सेंटेंस आपने यहाँ बोर्ड के ऊपर नोट किए हुए हैं उनमें कौन-कौन सी वर्ब हैं और कौन-कौन सी नहीं है। तो जो वर्ब है उन्हें अंडरलाइन करना है। तो underline the Verbs in the following sentences.
Underline the verbs in, underline the verbs in the following sentences. Following sentences, यानी आपको नीचे जो सेंटेंस दिया गया है उसमें आपको वर्ब को क्या करना है, अंडरलाइन करना है। अब मैं यहाँ पे वो सेंटेंस नोट कर रहा हूँ और उनमें आपको जो वर्ब है वो अंडरलाइन करनी है। देखिए first sentence, Rosa and Raina are going to the library. Rosa and Raina are going to the library. अब यहां पे देखिए आर, आर से तो इनका हमें पता चल रहा है भाई इसमें कौन कौन है, रोजा और रैना। तो ये भी आर भी क्या है, एक वर्ब है। क्या है, वर्ब। हमने इसको अंडरलाइन कर दिया, किसको, आर को। अब गोइंग जा रहे हैं, यहां पे उनका एक्शन दिखाया जा रहा है, एक्शन बताया जा रहा है कि रोजा और रैना भाई लाइब्रेरी क्या कर रहे हैं, जा रहे हैं। तो हम यहाँ पे इसको अंडरलाइन कर देंगे, किसको, गोइंग को अंडरलाइन कर देंगे। किसको अंडरलाइन कर देंगे, गोइंग को। तो इसमें कितने हेल्पिंग Verbs हो गई या कितनी Verbs हो गई, टू, are और गोइंग, are और going. Next sentence, Fira and Marin are good friends. Fira and Marin are good friends. Fira and Marin are good friends. तो यहां पे जो वर्ब है उसे अंडरलाइन करना है हमें। तो इसमें कौन सी वर्ब है आपको, आर। कौन सी वर्ब रखी है इसमें भाई, आर। तो हम किसको अंडरलाइन कर देंगे, आर को अंडरलाइन कर देंगे। नंबर थर्ड, नंबर थर्ड है Steve will be going to the market soon. Steve will be going to the market Steve will be going to the market soon, market soon. अब will be going to, यहाँ पे ये पूरी की पूरी क्या बनेगी, एक वर्ब बनेगी, will be going, will be going. तो हम इसको क्या कर देंगे, अंडरलाइन कर देंगे। किसको, will be going को अंडरलाइन कर देंगे। किसको अंडरलाइन किया हमने, will be going को। Number next, Peter was studying quietly in his room. Peter was studying quietly in his room. अब देखिए इसमें वर्ब हमें सर्च करनी है, तो वर्ब ये क्या आ गई, एक वर्ब आ गई, ये भी क्या है, एक वर्ब आ गई, ये भी क्या आ गई, वर्ब आ गई। तो वाज और स्टडिंग, स्टडी यानी पढ़ना, अध्ययन करना, तो ये दोनों क्या है, वाज और स्टडी, ये क्या है इसमें, वर्ब है। तो हमने दोनों को क्या कर दिया, अंडरलाइन कर दिया। क्या कर दिया, दोनों को अंडरलाइन। नेक्स्ट है the engineer will be repairing the computer in the lab. The engineer will be repairing, the engineer will be repairing the computer in the lab, repairing the computer in the lab. Will be repairing, will be repairing. अब ये पूरा के पूरा क्या बन गया, वर्ब बन गया, will be repairing. तो हमने इसको क्या कर दिया, अंडरलाइन कर दिया। क्या कर दिया, इसको अंडरलाइन कर दिया। Number next, Polly sat on the bench. Polly sat on the bench, Polly sat on the bench. तो यहाँ पे वर्ब क्या है, सेट। सिट का सेकंड फॉर्म है सेट, सिट यानी बैठना, उसका सेकंड फॉर्म दिया हुआ है हमें सेट। तो Polly sat on the bench. तो हमने जो वर्ब है उसको क्या किया है, इसमें अंडरलाइन किया है।
क्या किया है? Underline. Rosa and Rena are going to the library. Rosa and Rena are going to the library. Fira and Marin are good friends. तो यहाँ पे हमने किसको अंडरलाइन किया है? आर को। और फर्स्ट सेंटेंस में किसको किया था? आर और गोइंग को। थर्ड नंबर पे Steve will be going to the market soon. तो इसमें हमने अंडरलाइन किया है विल बी गोइंग को। किसको अंडरलाइन किया है भाई? विल बी गोइंग को। और Peter was studying quietly in his room. तो इसमें हमने वाज स्टडिंग को क्या किया है? अंडरलाइन किया है। और फिफ्थ सेंटेंस में the engineer will be repairing the computer in the lab. तो इसमें किसको अंडरलाइन किया है हमने? विल बी रिपेयरिंग को। किसको किया है भाई? विल बी रिपेयरिंग को। और सिक्स नंबर में हमने सेट जो वर्ब है उसे अंडरलाइन किया है। तो सिक्स में किसको किया है हमने? सेट, यानी सेट या सेकंड फॉर्म दिया गया है। और हमने इसका जो फर्स्ट फॉर्म होता है सिट, सिट यानी बैठना, तो इसका सेकंड फॉर्म दिया हुआ है सेट। तो ये भी क्या है? वर्ब है। क्या है? वर्ब। तो ये जो वर्ब है, ये चैप्टर, चैप्टर है, इसको हम नेक्स्ट क्लास में, अगली क्लास में और अच्छी तरह से और रीड करेंगे, कुछ एग्जाम्पल्स के द्वारा इसको और अच्छी तरह से समझेंगे। तो आज की क्लास में हमने जो वर्ब्स होती हैं भाई वो क्या दर्शाती हैं, क्या बताती हैं। अब वर्ब्स भी टू टाइप की होती है, हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब। अब हेल्पिंग वर्ब में आपका ये जो बीइंग फॉर्म है वो आती हैं, कौन सी फॉर्म आती है? बीइंग, होना। और हेल्पिंग वर्ब ये आती हैं। और मेन वर्ब में आपकी मुख्य क्रियाएं जिनसे कार्य के करना होना पाया जाता है क्या होती हैं? मेन वर्ब होती हैं। क्या होती हैं वो? मेन वर्ब। तो आज हम वर्ब को अंडरलाइन करना, साथ में उसकी कुछ डेफिनेशंस हमने नोट किए हैं, तो इन सबको क्या करेंगे आप? लर्न करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.